नमस्कार साथियों, ranveer Singh YouTube channel में आपका स्वागत है। जो घर में पट्ठे कुतरने वाली मशीन होती है, उनके भी कलर करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये ऐसे मशीन ख़राब हो जाएगी। ये देखो जी, नया लोहा आपका गला हुआ है। अच्छी तरह पहले कास्टिक लगाकर इस पर अच्छी तरह धोकर बढ़िया तरीके से इसको प्राइमर लगा के रंग किया जाता है कि ये कम से कम बीस साल चले। नहीं, आजकल तो लोग मशीनों की ध्यान नहीं रखते हैं कि ख़राब हो जाए कोई दिक्कत नहीं, नहीं ले आएँगे, निकल कलर नहीं करवाएँगे। अब ये कलर कराई हुई मशीन आपको कितनी अच्छी और कितनी सुंदर लग रही है, देखो आप। इसको पेंट हो रहा है ये ये प्राइमर का पहला कोट लग रहा है। इसको अच्छी तरह धोकर इसको कास्टिक लगाकर, कास्टिक लगाने के बाद इसको कलर होगा। और इसकी अच्छी तरह सफाई कर कर इसकी मोटर पे भी ये जो कलर है, मोटर पे भी कलर किया जाएगा इसको। इससे आपकी मशीन कभी ख़राब नहीं होगी, गलेगी नहीं और आपको नई नई लानी पड़ेगी नहीं, आपको एक साल बाद ही मशीन नई लानी पड़ सकती है। बढ़िया कंपनी का रंग लगवा कर और बढ़िया कास्टिक से दिलवाएं मशीन को, फिर उसके बाद प्राइमर करवा के रंग करवाएं, रांद ना कटवाएं। रांद कटवाओगे तो मशीन ख़राब हो जाएगी।
ये ये रंग करना इसलिए करें हैं कि हम वेले हैं मौके पर कोई काम है नहीं, इसलिए हम
ये देखो, ये आपको
ये रंग इस
कलर कॉम्बिनेशन करके दिखा रहे हैं। इस मशीन को अच्छी तरह से पेंट हो रहा है मशीन को।
ये रंग इसलिए कर रहे हैं कि यहाँ पर कोई काम नहीं है हमारे पास।
ये आपको बचा हुआ रंग होता है ना, घर में जैसे कलर बच जाता है तो बचा हुआ कलर ख़राब ना हो, इस प्रकार से अपनी मशीन की भी लाइफ बन जाए। और ये पट्ठे वाले कमरे के अंदर जो गार्डरें हैं उनको भी ब्लैक रंग करवाना बहुत ज़रूरी है। गार्डरें लगानी ज़रूरी नहीं है, उनको कलर करवाना भी बहुत ज़रूरी है। देखो जी, ये सारा ब्लैक रंग गार्डरों के कितनी सुंदर लग रही है ये गार्डरें। ये छात तो नॉर्मल सरकी की छात है, पर ये गार्डरें देखो आप।
क्या बात।
ranveer Singh YouTube channel में आपका स्वागत है। बने रहिए और नई नई वीडियो देखते रहें।